विल्कम टो अक्रम डेरी फार्म चैनल हमें आज बल्ला गुड़े में और यहां का एक्जाइकली लोकेशन वगरा सारी डीटेल हम बात किरेंगे यहां के ओर्नर से इसलाम अलेकुम वहले हमसलाम मैं खेर से आप अम्याव प्याप किया नाम है आपका उमेर रभी आपका एक्जाइकली लोकेशन कहां पर बलागोड़ा आपके पास में यह स्टैलियन गोडा ना नर गोडा नर गोडा थींपर वाइट है इसके चैरे पर ब्लेज है हाँ काला है दिखिए और हल्के से जो शेड दिख रहे हैं आप खरारा वगरा करेंगे तो पूरे साफ हो जाते हैं चहरे पे खुला ब्लेज है क्या एज है इसकी या यह दो तीन साल का है है तीन साल का है हाँ मैक्सिमम तीन से चार साल रहेंगे है अब इसरिफ चार दात लगाया फ्रेश और चहरे पे ब्लेज भी है क्या है इसकी इसकी 59 अदिगे तो मेजर्मेंट करके बतला भी देंगे ना यह एक्सपेक्टेड है क्राइड का इन्धाय मैं अपन बता दिंगे तहल मैं बतला दिए कोई जान एक बार राइडिंग बतला देंगे आप इसके उसके बाद में पिर अपन रेट भगरा बतला लेगे है माईजना देख्ञा राइडिंग मगरा सुखिग कि चाल हूँ है इसकी चाल कि जाल गाएं अच्छा माराश्या की इसमें थर्ट प्लेस मारा वा भी हो रेवाल चाल में इसके इसमें सलामी वगएरा सब करता हुडा सलामी अब इदिक हैं वह भी देख लेंगे राइडिंग वगएरा सब चालू है देखिए 59 हाइट है कौन सी नसल में यह महारवार कांटे और मिक्स है ठीक है तीन पैर वाइट है चेहरे पर ब्लेज है काला गोड़ा है और लाले आप अंदर चाल देख रहे हैं आप कंटीनियू इसकी एकदम साथ और इस्पेशली जो लोग हैदरबार में पसंद करते गैलप आप वह भी देख सकते यानि घोड़ा जो फुल स्पीड से आता वह वाला भी अब जो सलामी वगरा जो काम है इसके अंदर वह भी आप देख सकते यानि यह वेल्ट ट्रेंड नहीं है यानि शौक के लिए लाली वे लेकिन कोई अगर चाहे तो आप लोग करवा के भी देख ले सकते कोई आए तो बतला भी देंगे अच्छा ठीक है चलिए मूर नहीं है इसका लेकिन कोई भी अगर आए तो बतला भी देंगे ओ जबर दस चलिए ठीक है काफी है और नाच काम भी है इसके अंदर नाच काम अगरा कर रहा है तो करता हम दो यानि काम सिखेवा घुड़ा है कोई अगर ट्रेंड करा लेंगे तो हो जाएंगा वोभी क्या रख रहें इसका एकसीक इसका 70,000 आसकिंग और प्रैस कम भी हो जाएंगा नेगोशोबल है काला घोड़ा है तीन पैर वाइट चैरे पे ब्लेस सेवेंटी ता हुज़ेनर आस्किंग है सकतर हदार इसमें कंबी हो जाएंगा रेवाल चाल का ग